2024 के लोकसभा चुनाव में अगर राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की किस्मत वापस पटरी पर लौटी तो दो बेटियां मीसा भारती, रोहिणी आचार्य और एक दामाद तेज प्रताप यादव मिलकर कुल तीन सांसद से संपन्न होगा घर। नमस्कार, मैं पंखुड़ी श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं अमर उजाला। 2024 के लोकसभा चुनाव में राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के परिवार के एक और सदस्य लोकसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं। लालू के दामाद और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav के भतीजे तेज प्रताप यादव सपा के टिकट पर चुनावी मैदान में फिर से उतरने जा रहे हैं। दरअसल पिछले कई दिनों से कन्नौज में akhilesh yadav के लोकसभा चुनाव लड़ने की चर्चा चल रही थी, लेकिन अब यह तय हो गया है कि उस सीट पर lalu yadav के दामाद तेज प्रताप यादव चुनाव लड़ेंगे। अगर राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की किस्मत वापस पटरी पर लौटी तो दो बेटियां मीसा भारती, रोहिणी आचार्य और एक दामाद तेज प्रताप यादव मिलकर कुल तीन सांसद से उनका घर संपन्न होगा। आइए आपको बताते हैं कि कौन है लालू के दामाद तेज प्रताप यादव। दरअसल 2015 में लालू प्रसाद यादव की छोटी बेटी राजलक्ष्मी से उनका विवाह हुआ था। ये शादी खूब चर्चा में रही थी। इसमें पीएम नरेंद्र मोदी भी वर वधू को आशीष देने पहुंचे थे। तेज प्रताप यादव मुलायम की परंपरागत सीट मैनपुरी से सांसद रहे हैं। वो मुलायम सिंह यादव के बड़े भाई रतन के पोते हैं। 36 वर्षीय तेज प्रताप यादव मैनपुरी सीट से 2014 में सांसद रह चुके हैं। उन्होंने 3.12 लाख वोटों से जीत हासिल की थी, जबकि इससे पहले वो 2011 में निर्विरोध ब्लॉक प्रमुख चुने जा चुके हैं। उनकी प्रारंभिक शिक्षा दिल्ली पब्लिक स्कूल नोएडा में हुई है, जबकि एमिटी विवि से बीकॉम किया है। इसके अलावा यूनाइटेड किंगडम के लीड्स विवि से एमएससी की उपाधि ली है, जबकि स्थानीय राजनीति में वो सक्रिय भूमिका निभा रहे हैं, जिसे कन्नौज सीट से लाने की तैयारी चल रही है। आपको बता दें, पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव की दो बेटियां मीसा भारती और रोहिणी आचार्य को राजद ने उम्मीदवार बनाया है। मीसा भारती अभी राजद की तरफ से राज्यसभा सांसद हैं। वहीं रोहिणी आचार्य पहली बार सक्रिय राजनीति में उतरी हैं। वह छपरा लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में हैं। इधर लालू प्रसाद यादव के दो बेटे तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव राजद के विधायक हैं। चुनाव से जुड़ी ऐसी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए अमर उजाला।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।